आज यहां से बिगुल बनना चाहिए, गांधी मैदान से बिगुल बजना चाहिए। कांग्रेस मुक्त भारत का सपना हिंदुस्तान साकार हो। कांग्रेस मुक्त भारत ये मेरा स्लोगन नहीं है, मैं तो महात्मा गांधी जी की इच्छा पूरी कर रहा हूं।
साल दो हज़ार चौदह में Narendra Modi जी ने कांग्रेस मुक्त भारत का नारा दिया था। उस समय पूरे देश ने मोदी जी पर भरोसा किया और कांग्रेस को सत्ता से बाहर कर दिया। इसके बाद प्रधानमंत्री Narendra Modi जी के नेतृत्व में केंद्र सरकार ने देश के विकास को एक नई रफ्तार दी। कांग्रेस के शासनकाल में देश को घोटाले पर घोटाले, भ्रष्टाचार और आतंकी हमले ही मिले थे।
दो हज़ार चौदह के पहले खबरें क्या आती थी? इतना गया, कोयले में गया, टू जी में गया, ऐसे ही आता था ना। दो हज़ार चौदह के बाद मोदी को क्या पूछा जाता है? मोदी जी बताओ तो कितना आया। देखिए ये बदलाव है।
इसके बाद दो हज़ार चौदह में अंधेरा छटा और भारतवासियों को मोदी जी के रूप में आशा की नई किरण नजर आई। मोदी जी ने भी देश व देशवासियों को निराश नहीं किया। जहां एक तरफ कांग्रेस के शासनकाल में आतंकी हमले होते थे, तो वहीं मोदी जी के शासनकाल में एयर स्ट्राइक होती है।
कश्मीर से कन्याकुमारी, भारत के हर कोने में आतंकवादी हमलों का सिलसिला चलता रहा। हमारे वीरों ने आतंकियों को उनके घर में घुस करके मारा है और इसलिए उन्होंने क्या किया, सीमा पर बड़ा तैनाती कर दी, टैंक ला करके रख, पता नहीं क्या क्या रख दिया। उन्होंने यहां सारी सजावट कर दी, हम ऊपर से चले।
मोदी जी ने नौ वर्षों के शासनकाल में देश के किसानों, सैनिकों, महिलाओं, बुजुर्गों, बच्चों, हर वर्ग को लेकर कार्य किया। किसान हित में मोदी सरकार पी एम किसान सम्मान निधि योजना लेकर आई।
प्रधानमंत्री Narendra Modi ने गुरुवार पी एम किसान सम्मान निधि की चौदहवीं किस्त जारी कर दी है। इसी के साथ ही किसानों को सरकार की ओर से दो हजार रुपए की राशि दी गई है। आठ दशमलव पाँच करोड़ से ज्यादा किसानों के बैंक खातों में सीधे सत्रह हजार करोड़ रुपए की धनराशि जारी की गई है।
वन रैंक वन पेंशन की सुविधा देकर भूतपूर्व सैनिकों का सम्मान किया।
कि हम वन रैंक वन पेंशन दे के रहेंगे।
महिलाओं और बेटियों के हित के लिए प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना, सुकन्या समृद्धि योजना से नारी शक्ति को मजबूती प्रदान की।
सरकार ने पिछले आठ वर्षों में देश की महिलाओं के लिए भी क्रांतिकारी फैसले लिए हैं।
कच्चे चूल्हे पर जो महिलाएं धुएं के बीच खाना पकाती थीं, उन्हें उज्ज्वला योजना के तहत मुफ्त सिलेंडर दिए गए। इसके अलावा बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान भी इसमें है।
बुजुर्गों के लिए प्रधानमंत्री वय वंदना योजना से उन्हें सामाजिक सुरक्षा उपलब्ध करवाने का काम मोदी जी ने किया है। वहीं पीएम केयर्स योजना, सी बी एस ई उड़ान योजना ने बच्चों के भविष्य को उज्जवल करने का काम किया है।
पीएम केयर्स के जरिए ऐसे बच्चों की कॉपी, किताबों और यूनिफॉर्म्स के खर्चों को भी उठाया जाएगा। अगर किसी को प्रोफेशनल कोर्स के लिए, हायर एजुकेशन के लिए एजुकेशन लोन चाहिए होगा तो पीएम केयर्स उसमें भी मदद करेगा।
आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने देश को मजबूती प्रदान करते हुए हर दिशा में देश की दशा बदलने का काम किया है। मोदी जी के इन्हीं मजबूत संकल्पों को देखते हुए एक बार फिर मोदी सरकार का नारा जनता दो हज़ार चौबीस के लिए बुलंद कर चुकी है।